And the judge told Ramaswami, who was at that time the Deputy Chief Minister of Penang to pay a fine of 1.52 million Malaysian Ringgit to Dr. Zakir Naik as compensation And I today, I pledge this amount, this complete amount for the cause of Palestine Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh नाजरीन, आज की वीडियो का ठापिक हमारा कुछ अलग है, मुक्तलिब है बहुती इन्फार्मेटिव वीडियो है बस वीडियो शुल करते हैं वीडियो प्ले करने से पहले एक चोटा साथे कुस्टा अगर आप हमारे चैनल परने हो है तो चैनल सबस्क्राइब करना बिलको न बोलिएगा वीडियो को लाइक कीजे, शेयर कीजे तो चले वीडियो स्टार्ट करते है फलस्तीन के दर्मयान तनाजे को सौ साल हो गए सौ साल कबल जो तारीख बरतानी इस्तेमार ने लिखी इसमें मुसल्मानों को उनके हक से महरूम कर दिया गया उनको घरों से निकाल कर अमर भर की जमापूंजी से महरूम किया और यही जमापूंजी समेट कर यहूदियों के हाथ दे दी गए यहूदी आबादकारों ने इस पर इक्तफा नहीं किया बलके मुसल्मान जो यहां अक्सरियत में थे उन पर अकलियत को हावी कर दिया नतीजा यह निकला कि फलस्तीन जो पहले मुसल्मानों का था अब सिर्फ घजा के चंद किलोमीटर पटी पर महदूद कर दिया गए उनके आबाव अशदाद ने जो कारोबार किये फलस्तीन की तरकी की जो यहां निजाम बनाए उनके समराद से ही उने की नसल को महरूम कर दिया गया और ये सब कंट्रूल सेहुनी ताकतों के हाथ में सौप दिया जिनोंने एहसान फरामुशी करते हुए इस सबसे भरपूर फाइदा उठाया और फलस्तीनियों के बनाए हुए पानी के निजाम खुराक की सप्लाइ चेन सरकारी दफातर में मलाशमते हता के हर चीजस से फलस्तिनियों को ही महरूम कर दिया सब्तर साल में जब जी चहा फलस्तिन पर राकट बारी की मिजाइलों की बरसाद कर दी जब भी फलस्तीन घज़ा की पट्टी में तामिराद करके कुछ हद तक मामूल के मताबक जिन्दगी गुजारना शुरू करते इसराइली तैयारे चंद मिनिट में उनके बरसों के महनत जाया करते थे साध्य हाईयों से जारी जल्म सितम का नतीजा ये निकला कि जब ये सब बर्दाश से बाहर हो गया और फलस्तीन दुनिया की तरफ देख देख कर ठख गए कि कब ये मसाला हल कराते हैं जो वक्त कभी नहीं आया तो उन्होंने मौमलात अपने हाथ में लिये और सौ साल से जारी मजालिम के जवाब में मजाहमत शुरू कर दी अब 7 अक्तूबर 2023 को जो जग शुरू हुई तो इस पर पहली बार इसराईलियों को भी वही मजा चखना पड़ा जो कुछ उन्होंने सौ सालों तक फलस्तीनियों के साथ किया मगर इसमें फलस्तीनियों का नुकसान भी काफी हुआ हजारों फलस्तीन इस जंग का नवाला बने और हजारों जख्मी हुए इस सौरत हाल में ये भी एक इतमिनान की बात थी कि जिस मुसल्मान से जितना हो सका उसने उतने फलस्तीनियों के लिए किया कई लोगों ने अत्याद दिये ऑनलाइन से लेकर मुख्तलिफ तन्जीमों और एदारों से खुद राप्ता किया और कुछ नकुछ मदद जरूर की इसी तरह उलमाय कराम ने भी वरपूर आवाज उठाई और माली के साथ साथ अखला की तोर पर भी इस मकसद में अपना किरदार अदा किया इनमें से एक डॉक्टर जाकर नाइक भी है जिनने फलस्तीन काज के लिए लाखो डालर कातिया किया उन्हें फलस्तीन के मसले पर भी आवाज उठाई और बार बार लेक्शर दिये ताके दुनिया की तबज़ फलसीन के अलमिये की तरफ मबजूल कराई जा सके ऐसे ही एक बयान में उन्होंने फलसीन के पसे मनजर और इस मसले से मुतालिक खुल कर बात की और लोगों को आगाही दी इसकी सारी तफसील से हम आपको आगाह करते हैं नाजरीन डुक्टर जाकर नाइक ने लेक्शर के दौरान बताया कि फलसीन का मसला कब और कैसे शुरू हुआ जब हिटलर ने साथ लाक यहूदियों को जलाया तो इसे हॉलोकास्ट का नाम दिया गया जो यहूदी बच गए इनको कहीं जाय पना न मिली तो उन्होंने फलसीन का रुख किया और पना की कोशिश की फलसीन में मुसल्मान भाईयों ने इन यहूदियों का खुले दिल से इस्तक्बाल किया और उन्हें खुली बाहों के साथ खुश आमदीद कहा इन से कहा के आओ और हमारे घरों में पना ले लो इन्होंने अपने दिल के साथ घर के दर्वाजे भी इन मुसीबत ज़दा यहूदियों के लिए खुल दिये मगर वो इनकी हकीकत से वाकिफ नहीं थे और इनी के घरों पर काबिस हो गए अब जब ये मुसल्मान दहाईयां दे रहे हैं कि हमें हमारे घर वापिस करो तो दुनिया इसराइल के साथ मिल कर इने देशत गर्द कह रही है एक ऐसी आम बात हो चुकी है कि दुनिया भर में बहुत सी कौमों ने यही किया हो जो इसराइल ने फलसीनियों के साथ किया बरतानमी, फरंच और पर्टगाली लोगों ने एक तहाई दुनिया पर कबज़ा किया था वो मेरे मलक भारत भी गए जहां मैं पैदा हुआ था बरतानमी लोगों ने भारत पर कबज़ा किया जब भगत सिंग ने आजादी हासल करने की कोशिश की तो ने बरतानमी इस्तेमार के नुएंदों ने भगत सिंग को सबसे बड़ा देशित गर्द कहा इसी तखत बरतानिया ने अमरीका पर कब्जा किया और जब जॉर्ज वाशिंटन ने मुल्की आजादी के खिलाफ जंग लड़ी तो अंग्रेजों ने कहा कि जॉर्ज वाशिंटन दुनिया का नंबर वन देशित गर्द है जनुबी अफरीका में भी यही किया गया जब नेलसन मेंडेला ने आजादी की जंग लड़ी तो मेंडेला को भी देशित गर्द कहा गया और रॉबन जजीरे में 25 साल तक कैदे तरहाई में रखा गया बाद मेंसी नेलसन मेंडेला को नोबेल इनाम भी मगर्बी ताक्तों नहीं दिया भारत में रहने वालों ने भगट सिंग को आजादी के लिए लड़ने वाला जयाला कहकर पुकारा देशित गर्द नहीं अमरीकियों ने जार्ज वाशिंटन को आजादी पसंद कहा जिरूबी अफरीका के रहने वालों ने मैंडेला को आजादी के लिए लड़ने वाला करार दिया और इसी तरह से ही आज जो फलस्तिनी कर रहे है वो उम्मत मुस्लिमा का फर्ज अदा कर रहे है वो दुनिया की तीसरी मقدस तरीन जगा की हिफाज़त कर रहे हैं वो आजादी की जंग लड़ रहे हैं और मगर्बी दुनिया और इस्राइल उन्हें देशरत गर्द कह रहे हैं हम मुसल्मान हम इने फ्रीडम फाइटर कहते हैं वो इस सर्जमीन की हिफाज़त कर रहे हैं और आज हम जानते हैं कि अज्राइल दहाईयों से इन पर मजालिम डहा रहा है जंग के दोरान हजारों बच्चों और खावतीन को कतल कर चुके हम इस नसल कुशी की मुजम्मत करते हैं और दुनिया से मुचालिबा करते हैं कि वो इस नसल कुशी को रोके हम इनके लिए दूआ गो है कि अल्ट आला शहीद होने वालों को जन्नत फर्दौस में जगा अता फर्माए और फलस्तिमियों को साबित कदमी अता फरमाए उन्हें फता दे और फलस्तिमियों के उन्हें पकमी अता। दॉक्तर खारनाइक के कहना था क्लिए बहुत आसान है कि वो ये मसला हल कर दे मगर वोοςमर्सिमान पा इन्ताहन अन्ताहन का ले रहा है फलस्तिमियों को तुग्यों इसम्ताहन पूरे नपर वनलें। मगर बाकी दुन्या में रहने वाले मुसल्मानों को क्या होगा डॉक्टर जाकर नाइक ने बताया मुझे मलाइशिया के सुल्तान ने तीन महीने पहले लेक्षर के लिए बलाया था मैंने ये कुबूल कर लिया मुझे मेरे वकला ने बताया का मलाशिया में एक बहुत ही आहम केस में आपको पेश होना है मैंने कहा के नहीं मैंने सुल्तान को जबान दी है मैं लेक्चर मनसूख नहीं कर सकता अर जब लेक्चर देने के लिए मैं हौल में गया तो इसी लबे मेरे रामा सामी के खिलाफ हता के इस्थ के मुकदमे का फैसला आया इस्टे मेरी तोहीं की थी जिस पर मैंने इसके खिलाफ दावा किया था तोक्टर जाकर नायक ने बताया कि मैंने 2019 को मलाइशिया में एक तक्रीर की जिसमें एक लाग से जाएद लोग मौजूद थे कि मलाइशिया का सबसे बड़ा मख़बी इच्तिमा था इसी रात मुझे वहां के वजीर आला ने अवार्ड भी दिया और इन में से बेश्टर सियासदान थे मैंने उन पर अदालत में मुकद्दमा किया जब मैंने उन पर मुकद्दमा किया तो इन में से एक इनसानी हुकूप का वजीर और काबीना का रूकन था दूसरा पेनिंग का वजीर आला था एक पालिमान का रूकन था मजीद दो اسمبلی के रूकन थे ये सारे सियासदान थे ये सब हिंदुस्तानी नायाद थे ये हिरान हुए कि जब भी हम वजीर आजम पर तनकीद करते हैं तब भी कोई केस नहीं होता ये कौन सा गेरमल्की है जो हम पर मुकद्दमा कर रहा है अजलत ने स केस नहीं मुझसेए मौफी माफी कर दिया मगर ये इस्लाम का सबसे बड़ा दुशमन था इसको मैंने मौफ नहीं किया और अधालत को मुकद्दमे का फैसला करने दिया दो साल तक केस चलार केस में रामा सामी को दस लाक से ज्यादा रंगेट हरजाना देने का हुकम दिया 320,000 यूएस डॉलर इस डॉलर तो 383 मिलियन नाइरा और अजिए आइ प्लेश दिस अमाउंट इस कम्प्लीट अमाउंट पर प्लेस्टाइन अजिए दोनेट इस फुल अमाउंट डॉक्टर जाकर नाइक ने कहा कि इतना ज्यादा नहीं मगर कम से कम मैं फलसीन के लिए इतना तो कर सकता हूँ और मैं दौा करता हूँ कि वो फलसीन बेहन बाईयों, बच्चों, बज़र्गों और जवानों को फता नसीब करे इनको इसराईल के चंगल से मकमल आजादी दे फलसीनी शौदा को जन्द अलफर्दास में जगा दे जो जिन्दा हैं, उनको सब्त दे और सकामत अंटा फरमाए और मुझे यकीन है चाहा हमारी होगी लَّ немलै हम अमारा इम्तहान ले रहा है क्या आया हम कौरान की पैर्विकर रहे हैं यह नहीं मेरी दौा है कि हम सब इस इमतहान में कामयाब हों और अल्ला ताला के हुजूर सुर्खुरू होकर पेश हो नाज़ीन आज की वीडियो के बारे में आपकी राय क्या है कमेंट सेक्षिन में जरूर आगा कीजिए अपना ख्याल लखिए अल्ला हाफिस नाज़ीन वीडियो आप सब भाई बेहनों ने देगा तो नाज़ीन इस तरह खुबसूरत वीडियो के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए क्योंके इस चैनल पर आपको मिलेगा बहुत ही खुबसूरत और शानदार वीडियो रियक्शन वीडियो तब तक के लिए अल्ला हाफिस